सकीना बेगम ने अभी अभी किचन में कदम रखा था, लेकिन हर रोज़ की तरह आज भी पहले रोहा को यहाँ देखकर इनका मूड ख़राब हो गया। सुबह सुबह इस मनहूस की शक्ल देख ली, सारा दिन बुरा गुजरेगा। कितनी बार कहा है सुबह सुबह ये शक्ल मत दिखाया करो, मनहूस कहीं की। सकीना बेगम किचन से बाहर निकल गई थी। इनका सुबह सुबह रोहा की शक्ल देखकर अपना मूड मज़ीद ख़राब करने का कोई इरादा न था। रोहा को इन सब बातों की आदत थी, लेकिन हर रोज़ ये बातें बर्दाश्त करते करते वो नाजुक सी लड़की अंदर ही अंदर ख़त्म होती जा रही थी। इसने एक नज़र रुखसाना खाला की तरफ देखा, जो हर रोज़ की तरह सब कुछ सुनकर भी खामोश थी, जैसे यहाँ कुछ हुआ ही नहीं है, जिसे वो इन सब से बिल्कुल अनजान हो। उन्नीस साल पहले अपने शोहर और अपनी जवान बहन के इंतकाल के बाद वो बिल्कुल खामोश हो चुकी थी। घर के बाकी अफराद को वो फिर मुखातिब कर लेती थी, सवाए रोहा के। अभी भी वो रोहा को नज़रअंदाज किए अपने लाडले बेटे सिकंदर खान के लिए नाश्ता बना रही थी, क्योंकि इस जनाब को मुलाजमों के हाथों का बना खाना हरगिज़ पसंद नहीं था। रोहा ने एक नज़र इनकी तरफ देखते अपनी आंसुओं से भरी आंखें अपने दुपट्टे के पल्लू से साफ की। बचपन से ही इसके साथ ऐसा होता आ रहा था और वो ऐसे रवैयों की आदी भी हो चुकी थी, लेकिन न जाने क्यों आंखें फिर भी भर आती थी। खाला जान, मैं सिकंदर भाई को नाश्ता दे आती हूँ। रुखसाना ट्रे हाथ में लिए मुलाजमा की जानिब मुतवज्जा हुई ही थी जब रोहा ने जल्दी से रुखसाना के हाथ से ट्रे ली। कोई ज़रूरत नहीं सीमा, जाओ तुम सिकंदर के कमरे में नाश्ता देकर आओ। रुखसाना नागवारियत से कहती सख्त नज़रों से रोहा को घूरती वहाँ से चली गई। लड़की ध्यान से देखकर नहीं चल सकती और कितनी बार कहा है कि दुपट्टा सर पर रखा करो। नेहा जो बाहर लॉन में रोहा लोगों के पास जा रही थी, जल्दबाजी में सिकंदर से टकरा गई। वो सिकंदर भाई, दुपट्टा मेरे सर पर ही था, पता नहीं कैसे सर से सिरक गया। नेहा ने दिल में दुपट्टे को कोसते जल्दी से दुपट्टा दोबारा सर पर दुरुस्त किया। आइंदा अगर तुम मुझे बिना सर पर दुपट्टा लिए हवेली में यहाँ वहाँ घूमती या भागती नजर आई तो नहीं, मैं आइंदा ध्यान रखूँगी। अब मैं जाऊँ, लॉन में रोहा मेरा इंतज़ार कर रही है। सिकंदर की बात मुकम्मल होने से पहले ही नेहा जल्दी से अपनी कहे बिना इसके चेहरे के तासुरात देखे आगे बढ़ी, जबकि सिकंदर इसकी जल्दबाजी पर नफ़ी में सर हिलाता अंदर की जानिब बढ़ गया। अजहान बेटा, उठ जाओ, नाश्ता कर लो मेरी जान। सकीना इजहान का नाश्ता कमरे में ही ले ये दाखिल हुई, जहां इनका लाडला बेटा बेड पर ऊंधा पड़ा सोया हुआ था। दोपहर के बारह बज रही थी और ये लाड साहब अभी तक सोए हुए थे। सकीना बेगम ने नाश्ते की ट्रे टेबल पर रखते एक नज़र पूरे कमरे की तरफ देखा और फिर अपने बेटे को, जो पूरा कमरा फैलाए आराम से सोया हुआ था।
देर रात दोस्तों के साथ गुजारने के बाद वो काफ़ी लेट घर आया था। इजहान खान ज़िंदगी को अपने तरीके से गुजारने वाला और अपनी शर्तों पर जीने वाला था और पूरे घर पर का लाडला था। आगा जान से लेकर सिकंदर तक इसकी बात से कोई इनकार नहीं करता था। जो वो कहता था, वही होता था। पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद इसने सिकंदर के साथ मिलकर अपना बिजनेस ज्वाइन किया था। इजहान मेरे बच्चे उठ जाएं, अब तो सुबह से दोपहर हो चुकी है और सिकंदर बेटा भी दो बार कॉल करके आपका पूछ चुके हैं और आपको उठाकर ऑफिस भेजने का बोला है इन्होंने। सकीना बहुत मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरते इसे उठा रही थी। वो जानती थी इनके कहने पर वो नहीं उठेगा, इसलिए इन्होंने सिकंदर का नाम लिया था, क्योंकि वो जानती थी कुछ भी हो जाए वो सिकंदर का कहा नहीं टाल सकता। सुबह बखैर मेरा चांद। इसे उठता देखकर सकीना ने मोहब्बत से इसकी पेशानी चूमी। चले जल्दी से फ्रेश होकर आएं, तब तक मैं आपका नाश्ता टेबल पर लगाती हूँ। इजहान सकीना की बातों पर मुस्कुराता, इनकी पेशानी पर प्यार करता फ्रेश होने के लिए चला गया। सकीना ने वॉशरूम में बंद होते इजहान को देखा। वो न जाने कितनी बार इजहान को शराब पीने से मना कर चुकी थी, लेकिन हर बार वो इनकी बात को मजाक में टाल देता था। इस बारे में वो सिकंदर से भी बात कर चुकी थी, लेकिन कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ था। इजहान सबकी इज्जत ज़रूर करता था, लेकिन अपने मामलात में बोलने का हक इसने किसी को नहीं दिया था। इजहान फ्रेश होता इनके पास सोफे पर बैठता नाश्ता करने लगा। सकीना ने एक भरपूर नज़र अपने वजीहा बेटे की तरफ देखा, जिसने सारे नकूश अपने बाप से चुराई थी। इसकी खूबसूरती लफ्ज़ों की मोहताज ना थी। इसकी गहरी स्याह आंखें ही सामने वाले को अपना असीर कर लेती थी। हैदर कहाँ रह गए थे, इतनी देर कर दी आने में? दिलावर साहब जो कब से हैदर के अभी तक घर न आने पर परेशान हो गए थे, इसे अपने सामने देखकर दबे दबे गुस्से से बोले, डैड अपने दोस्तों के साथ था। हैदर बामुश्किल अपने कदमों पर खड़े होते भी लड़खड़ा गया। हैदर तुम कब सुधरोगे? कितनी बार कहा है अपने इन लोफर दोस्तों की जान छोड़ दो, बर्बाद कर देंगे वो तुम्हें। यहाँ के लोग दोस्ती के काबिल नहीं होते, ख़ास तौर पर गोरे लोग। और आजकल तो तुम जिन चक्करों में पड़े हो मैं वो सब जानता हूँ। आज के बाद न तुम अपने दोस्तों से मिलोगे और ना ही इस लड़की से जिसके साथ तुम ज़्यादातर वक्त गुजार रही हो। डैड, लूसी मेरी गर्लफ्रेंड है, मैं इससे प्यार करता हूँ और बहुत जल्द हम दोनों शादी करने वाले हैं। खबरदार हैदर, तुमने ऐसा कोई घटिया काम किया। तुम अच्छे से जानते हो तुम्हारा रिश्ता बचपन से तय हो चुका है और बहुत जल्द मैं तुम्हारी इससे शादी करने का इरादा रखता हूँ।
दिलावर गुस्से से फनकारे थे। बचपन का रिश्ता। हैदर खान का कहका पूरे हाल में गूंजा था। मैं इसी हफ्ते लूसी से शादी करने वाला हूँ। अगर आप मुझे रोक सकते हैं तो रोक कर दिखाई। हैदर कहता अपने कमरे की जानिब बढ़ा। हैदर, अगर तुमने ऐसा कुछ किया तो मैं तुम्हें अपनी जायदाद से बेदखल कर दूंगा। डैड, हैदर ने मुड़ते बेसाख्ता दिलावर को पुकारा। अगर तुम चाहते हो मैं ऐसा कुछ ना करूं तो चुपचाप जैसा मैं चाहता हूं तुम्हें बिल्कुल वैसा करना होगा। डैड, आप ये अच्छा नहीं कर रहे। यूं मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते आप। तुम्हें सही रास्ते पर लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। दिलावर कहती नागवारियत से इसे देखते अपने कमरे में बंद हो गए। तुम कॉलेज नहीं गई अभी तक रोहा? सिकंदर खान ऑफिस के लिए तैयार हुआ अभी नीचे आया था। नहीं सिकंदर भाई, वो आज नेहा की तबीयत ठीक नहीं थी तो इसलिए मैं भी नहीं गई। रोहा ने वजह बताई। लेकिन रोहा, तबीयत नेहा की ठीक नहीं थी, तुम्हारी तो ठीक थी। तुम अकेले चली जाती या मुझे कह देती, मैं तुम्हें छोड़ आता। तुम दोनों के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, तुम इस तरह लापरवाही कैसे कर सकती हो? इसका नतीजा जानती हो ना तुम? सिकंदर ने सख्त लहजे में कहा। वो भाई, आप सो रहे थे, मुझे आपको जगाना मुनासिब नहीं लगा। रोहा ने नज़रें झुकाकर कहा, आइंदा अपना दिमाग चलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ड्राइवर के साथ अकेले में जाने से डर लगे तो मुझे कह देना या इजहान से, वो भी सुबह के वक्त घर ही होता है। सिकंदर ने इसे समझाते हुए कहा, जबकि इजहान का नाम सुनते ही इसका हलक तक कड़वा हुआ। मरकर भी मैं इस बदतमीज़ इंसान को कोई काम ना कहूँ। सिकंदर के जाने पर रोहा खुद से बड़बड़ाई। इजहान की हरकतें याद करते इसने चुरचुरी ली, जो अकेले में इससे न जाने कैसी बातें और हरकतें करता था, जो घर वालों को बताने से भी इसे शर्म आती थी। दूसरा, अगर वो किसी को बता भी देती तो इसकी बात पर यकीन कौन करता। आगा जान की तो वो जान था। सकीना ताई को वो कुछ कहने का सोच भी नहीं सकती थी। जितना वो अपने बेटे से प्यार करती थी, इन्हें इसकी गलत बात भी सही लगती कि जाके वो रोहा की बात पर इसे ही दिन में तारे दिखा देती। और रुखसाना खाला इसे पहले ही मुखातिब नहीं करती थी और अगर वो नेहा से कुछ कहती तो नेहा ने उल्टा इसका मजाक ही बनाना था। इसका भाई जो किसी भी लड़की की तरफ देखना भी गवारा नहीं करता था, इसके साथ ऐसा करता था। और सिकंदर को इस तरह की बात वो बता नहीं सकती थी, लेकिन कम वो भी नहीं थी। अगर किसी से कुछ नहीं कह सकती थी तो क्या अपने अंदाज में वो इजहान खान को काफ़ी कुछ सुनाती थी। इसकी हर बात का जवाब में वो ऐसे ऐसे जवाब देती थी कि इजहान खान इसकी बातों से जल भुन जाता था। गुड़िया, मेरी जान, आप रो क्यों रही हो? दिलावर जो सोने से पहले एक बार गुड़िया को देखने आए थे, गुड़िया को बेड पर बैठे घुटनों में सर दिए रोते देख परेशानी से कहते इसके सर पर हाथ फेरते इसे अपने पास होने का एहसास दिलाने लगे। डैड।
गुड़िया ने अपनी आंसुओं से भीगी आंखें उठाकर इनकी तरफ देखा और पल में इनके सीने का हिस्सा बनी। डैड, मुझे बहुत डर लग रहा है। गुड़िया ने अपनी रोने की वजह बताई तो दिलावर हल्का सा मुस्कुरा दिए। मेरी जान, डरने वाली क्या बात है, हम आपके साथ वाले रूम में ही तो होते हैं और वैसे भी मेरी बेटी बहुत बहादुर है ना, और बहादुर लोगों को तो डर, डर नहीं लगता। दिलावर इसके आंसू साफ करते इनकी पेशानी पर प्यार करते इन्हें दोबारा सीने से लगा गए। हाँ डैड, मैं बहुत बहादुर हूँ, लेकिन रूही कहते कहते रुकी। डैड, आज आप भाई को क्यों डांट रहे थे? रूही ने इनके सीने से सर निकालकर इनके चेहरे की जानिब देखा। आज जब दिलावर हैदर पर चिल्ला रहे थे, रूही अपने कमरे में दरवाजे के साथ लगी सब सुन रही थी और शायद यही इसके डर की वजह भी थी। तुम्हारा भाई मुझे तंग ही बहुत करता है। दिलावर चाहकर भी हैदर के करतूत रूही को ना बता सके थे। तो डैड, आप भाई की शादी लूसी से करवा देना, भाई इन्हें लाइक करते हैं, फिर भाई आपको तंग भी नहीं करेंगे। दिलावर ने हैरानगी से रूही की जानिब देखा। तो आप छुप कर हमारी बातें सुन रही थी? दिलावर ने घूरा तो रूही ने नफ़ी में सर हिलाया। आप लोग इतनी ऊंची ऊंची चिल्ला रहे थे, मेरे कानों ने खुद ही सुन लिया। रूही अपनी मुस्कुराहट दबाती मासूमियत से बोली, मैं इनकी शादी इनकी मर्ज़ी से नहीं करवा सकता। लेकिन क्यों डैड? तुम इन सब बातों को छोड़ो और मेरी बात सुनो, हम पाकिस्तान जा रहे हैं, दिलावर खान ने कहा और फिर रूही के चेहरे के एक्सप्रेशन देखने लगे जो हमेशा से पाकिस्तान जाना चाहती थी। सच्ची डैड, आप सच कह रही हैं, हम पाकिस्तान जा रही हैं? थैंक यू डैड, हम पाकिस्तान जा रही हैं, कितना मज़ा आएगा, मैं अपने आगा जान से मिलूंगी। वो खुशी से बेड पर उछलने लगी तो दिलावर ने हंसते हुए अपनी बाहें खोली। वो भाग कर इनके सीने से लगी। इसे अपने सीने से लगाया तो इन्हें लगा जैसे वो अपना हर दर्द भूल गए हों, लेकिन इस बार वो एक ख़ास मकसद से पाकिस्तान जा रहे थे। जितना जल्दी हो सके वो ये काम अंजाम देना चाहते थे। हैदर की दिन ब दिन बढ़ती बदतमीज़ियों और उल्टे कामों से वह तंग आ चुके थे। ऊपर से जिन लोगों के साथ इसका उठना बैठना था वो लोग अच्छे नहीं थे। इससे पहले हैदर खान भी इनके साथ गलत कामों का मुसाफिर होता। वो जल्द इसे सुधारने वाली लाना चाहते थे और बहुत जल्द वो आगा जान से इस बारे में बात करना चाहते थे। तुम कॉलेज नहीं गई? आज Izhan जो सकीना बेगम को ढूंढ रहा था, किचन में रोहा को अकेले काम करता देख इसके लबों पर शरीर मुस्कुराहट बिखरी। रोहा जो अपने काम में मसरूफ़ थी, अपने करीब से बारी मर्दाना आवाज़ सुनकर एकदम उछली और रुख मोड़कर पीछे की जानिब देखा, जहां Izhan इसके बेहद करीब खड़ा था, इसे ही देख रहा था। आप अटकते हुए लफ्ज़ अदा करती रोहा ने साइड से होकर इससे फासला बनाना चाहा।
जिसे इजहान ने इसके सामने आते नाकाम बना दिया। हाँ मैं। इजहान ने थोड़ा इसके चेहरे के पास झुकते सरगोशी में कहा तो रोहा इसकी साँसें अपने चेहरे पर महसूस किए अपना सर पीछे की जानिब ढलका गई। आपको कुछ चाहिए था? रोहा ने इसकी इस कदर नज़दीकी पर चेहरे पर आया पसीना अपने दुपट्टे से साफ करती एक बार फिर इसकी साइड से निकलने की कोशिश की। तुम्हारी साँसें। अपना दायां हाथ पीछे स्लैब पर रखते इसकी खुद से दूर जाने की कोशिशों को नाकाम बनाए इसके होंठों की जानिब देखता खुमारी से कहता इसकी तेज़ हुई सांसों में गहरा सांस भरता रोहा की आंखों में देखने लगा, जिसने फ़ौरन से पहले अपनी सांसों को रोका था, जबकि इसके इस तरह से घबराने पर इसके घनी मूछों के नीचे अनाबी लब मुस्कुराए थे। वो मुझे खाना बनाना है। इसे खुद से दूर होते ना देख रोहा ने खुद ही हिम्मत करके इसके सीने पर अपने दोनों हाथों की हथेलियाँ रखी, काफ़ी ज़ोर लगाकर इसे खुद से दूर किया और लम्हे की देर किए बिना वो इससे काफ़ी फासले पर हुई थी, जो बात इजहान को नहायत नागवार गुजरी थी। इसने शिद्दत ज़ब्त से अपनी हाथों की मुट्ठियाँ भींची थी। मैंने पूछा, कॉलेज क्यों नहीं गई? आज लहजा बेहद सर्द था, जबकि आंखों में सुर्खी और उधर आई थी, जिन्हें देखकर रोहा का कमज़ोर दिल फुल स्पीड से धड़का था। इसे कुछ गलत होने का एहसास बड़ी शिद्दत से हुआ था। वो नेहा की तबीयत ठीक नहीं थी तो इसलिए मैं भी नहीं गई। रोहा इसे जवाब तो नहीं देना चाहती थी, लेकिन इसके ड्रैकुला की तरह सुर्ख हुए चेहरे की जानिब देखते बता गई। तुम्हारी तबीयत तो ख़राब नहीं थी, तुम तो बिल्कुल ठीक हो ना, या फिर अब तुम्हारा पढ़ने का दिल नहीं करता? लहजा इंतहा का सर्द और तंजिया था, जिस पर रोहा की झुकी हुई नज़रें इसकी नज़रों से टकराई। नहीं इजहान भाई, ऐसी बात। Shut up, just shut up. Roha की बात मुकम्मल होने से पहले ही इजहान गुस्से से फनकारता इसे दोनों बाजुओं से दबोचता अपने करीब कर गया। नहीं हूँ मैं तुम्हारा भाई, कितनी बार कहा कि मुझे भाई मत कहा करो। आइंदा अगर इस ज़बान से मेरे लिए लफ्ज़ भाई का निकला तो ज़बान से महरूम कर दूंगा। गुस्से से कहता एक झटके से इसे खुद से दूर धुतकारता किचन से बाहर निकलता चला गया। रोहा का इसे भाई कहना जलती पर तेल का काम कर गया था। इसने सोच सोच लिया था इसे अब क्या करना था और बहुत अच्छे से इसे इस गुस्ताखी की सज़ा देने का इरादा भी बांध चुका था। रोहा ज़ुबैर खान, अपनी गुस्ताखियों की सज़ा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। इजहान बहुत कुछ सोचता अपनी गाड़ी में बैठता ऑफिस के लिए निकल गया था।
ओके चाचू, अपना ख्याल रखिएगा। सिकंदर ने अलविदा कहते मोबाइल वापस टेबल पर रखा। चाचू का फ़ोन था, क्या कह रहे थे? इजहान ने हाथ में पकड़ी फाइल सिकंदर की जानिब बढ़ाई और सामने रखी चेयर पर बैठा। चाचू पाकिस्तान आ रही हैं फैमिली के साथ। इजहान ने इसकी बात सुनते सर हिलाया। चाचू हैदर और रोहा की शादी करना चाहते हैं, इसी सिलसिले में वो पाकिस्तान आ रही हैं। मैं आगा जान को भी फ़ोन करके बता दूं? नहीं, ऐसा करते हैं, खुद कर चल कर इन्हें ये खुशखबरी सुनाते हैं। सिकंदर बिना इजहान की तरफ देखे फाइल पर झुका बोल रहा था, जबकि सामने चेयर पर बैठा वजूद गुस्से की आखिरी इंतहा पर था। इजहान, सिकंदर आगे कुछ हो कहता, इजहान गुस्से से चेयर को ठोकर मारता इसके कैबिन से ही बाहर निकल गया। अस्सलाम वालेकुम आगा जान। लाउंज में बैठे आगा जान के हाथों को अकीदत से चूमते सिकंदर इनके साथ ही सोफे पर बैठ गया। वालेकुम सलाम, आज ऑफिस से जल्दी आ गए? जी आगा जान, बात ही ऐसी थी। चाचू पाकिस्तान आ रही हैं। क्या कह रही हो? आगा जान का चेहरा खुशी से खिल उठा था। बिल्कुल सही कह रहा हूँ आगा जान, चाचू ने खुद मुझे फ़ोन करके बताया है कि वो गुड़िया और हैदर को भी साथ लेकर आ रही हैं। सिकंदर, तू नहीं जानता ये बात बताकर तूने मुझ पर तूने मुझे कितना खुश कर दिया है। आगा जान ने खुशी से इसे अपने सीने से लगाया था।